चलिए जी नमस्कार। तो कल हमने स्टार्ट किया था केमिकल बॉन्डिंग, तो उसमें हमने आयनिक बॉन्ड कवर किया था। तो आयनिक बॉन्ड में क्या कवर किया था तो थोड़ा सा उसको हम देख लेते हैं, ठीक है। तो हमने आयनिक बॉन्ड पढ़ा था, आयनिक बंध की हमने बात की थी। यहां से जो इस बार क्वेश्चन आया था वो आया था एमओटी थ्योरी से, बॉन्ड ऑर्डर पूछा था, बंध क्रम निकालना पूछा था। तो देखो काफ़ी बड़ा चैप्टर है, देखा जाए तो अगर इस चैप्टर को ढंग से पढ़े ना तो ये पूरे पंद्रह से सोलह घंटे का टॉपिक है, लेकिन हम इतना ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे इस चैप्टर को। जितना मैं आपको बताऊं उतना आपको तो पढ़ना ही पढ़ना है, इसमें तो कुछ छोड़ना नहीं है। तो देखो पहली बात मैंने आपको पढ़ाई थी कि आयनिक बॉन्ड किसके बीच में बनते हैं, तो आपको मैंने सिखाया था मेटल प्लस नॉन मेटल के बीच में बनता है, धातु और अधातु के बीच में। ये बात हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, धातु और अधातु के बीच में, ठीक है। दूसरी बात ये सिखाया था जो मेटल होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, डोनेट करते हैं, इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, त्याग देते हैं। तो मेटल पे क्या आ जाएगा, प्लस। और नॉन मेटल की बात की थी, वो क्या करते हैं, ले लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं, तो माइनस आएगा। थर्ड बात मैंने आपको इसमें समझाई थी कि प्लस और माइनस के बीच में एक अट्रैक्शन काम करता है, और उस अट्रैक्शन को, उस आकर्षण को आपने नाम दिया था इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल। क्या बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए। और अगर इसमें अगर फोर्थ की बात करूं तो मैंने आपको एक वर्ड लिखा था, इसमें इलेक्ट्रॉनों का पूर्ण स्थानांतरण हो जाता है, कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। और एक बात और बताई थी, ये सब क्यों होता है, ऑक्टेट कंप्लीट के लिए, अष्टक पूर्ण के लिए ये सब होता है। तो इतना हमने डिस्कस कर लिया था, ओके, ठीक है। चलिए बात कर रहे थे इसके गुणों की, ये भी हमने एक बार डिस्कस कर लिया था। प्रॉपर्टीज की बात कर रहे थे, प्रॉपर्टीज की बात कर रहे थे हम लोग, ओके जी। तो अगर मैं प्रॉपर्टीज की यहाँ पे बताऊं आपको इसके अंदर, तो मेन मेन प्रॉपर्टी मैंने आपको बता दी थी। फर्स्ट, इसकी स्टेट, इसकी अवस्था, कौन सी अवस्था में पाए जाते हैं ये लोग, तो ध्यान रखना ये सॉलिड फॉर्म में मिलते हैं, ठोस अवस्था में मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? क्योंकि इसके अंदर स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, इसलिए कौन सी अवस्था में मिलते हैं अपने को, ठोस अवस्था में मिलते हैं, ठीक है ना। सर उससे क्या होगा, क्योंकि देखो अगर स्ट्रॉन्ग फोर्स होगा तो जो इनके अणु होंगे, परमाणु होंगे, आयंस होंगे, इनके एटम होंगे, मॉलिक्यूल होंगे, वो सब क्या होंगे, पास पास होंगे। और जब एटम, आयन, मॉलिक्यूल इतने पास पास होते हैं तो वो कौन सी फॉर्म में आ जाते हैं, सॉलिड फॉर्म में आते हैं। बात क्लियर हो गई। दूसरा बात करें मेल्टिंग पॉइंट और इनके बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं, हाई होते हैं, ज्यादा होते हैं। क्यों होते हैं, स्ट्रॉन्ग फोर्स के कारण। तो ये दोनों बातें क्यों है, because of strong force.
प्रबल बल के कारण ये सब होता है। क्या बात समझ में आ गई यहां तक? क्लियर है? नेक्स्ट, मैंने आपको बोला था ये विलय होते हैं, सॉल्युबल हो जाते हैं, विलय या सॉल्युबल हो जाते हैं। अब ये किसमें विलय या सॉल्युबल हो जाते हैं? तो ये हो जाते हैं पोलर सॉल्वेंट में, जिसमें प्लस और माइनस होते हैं। ये भी मैंने डिस्कस कर लिया था। ध्रुवीय विलायक में क्या हो जाते हैं? ये विलय हो जाते हैं, ध्रुवीय विलायक। क्लियर हो गया? अगर मैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट की बात करूं अब, तो मैंने आपको कहा था इनका जलीय विलयन भी बनता है। इनका आप क्या बना सकते हो? जलीय विलयन। ये एक्वस सॉल्यूशन में भी होते हैं, और जब ये एक्वस सॉल्यूशन में होते हैं तो ये कौन सी फॉर्म में आ जाते हैं? आयंस फॉर्म में। इनमें आयंस आ जाते हैं। ओके जी। और जैसे ही इनमें आयंस आ जाएंगे तो ये किसकी तरफ बिहेव करने लग जाएंगे? चालक की तरफ, बिहेव लाइक कंडक्टर। और चालक क्या होते हैं? फ्लो इलेक्ट्रिसिटी, वैद्युत धारा का प्रवाह करते हैं। वैद्युत धारा का प्रवाह करने वाले क्या कहलाते हैं? चालक या कंडक्टर कहलाते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्लियर है? तो ये मैंने आपको ऑलमोस्ट पढ़ा दिया था। इसके दो तीन पॉइंट मैं आपको और बता देता हूं। उन दो या तीन पॉइंट में से दो पॉइंट आपको याद रखने पड़ेंगे, उनके बारे में ज्यादा डिटेल्स नहीं करना है, बस इनके कुछ प्रॉपर्टी वो आपको याद रख लेनी है। तो मेन मेन प्रॉपर्टी ये है जो आपको याद रखनी है। फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है, वो आपसे बोलेगा कि ये किस फॉर्म में चालकता दिखाएंगे, कंडक्टर की तरह बिहेव करेंगे। तो आयंस फॉर्म, आयंस फॉर्म कहाँ होते हैं? जब इनको मैं वाटर में डाल दूं, पानी में डाल दूं, तो ये आयंस फॉर्म में होते हैं। और ध्यान रखना ये सॉलिड फॉर्म में कब होते हैं? जब ये चुपचाप रखे हो बाहर की तरफ, तो ये स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है। इस स्ट्रॉन्ग फोर्स का नाम क्या होता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल। लिखवा दिया था कल, ठीक है। एक बार आप आराम से देख लो, फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं। इसके कुछ और पॉइंट को हम देख लेते हैं, ठीक है जी, क्लियर है? चलो तो ध्यान रखोगे इन सब बातों को, आगे बढ़ जाएं। चलिए हो गया। तो सिंपल सिंपल पॉइंट है, मेटल नॉन मेटल के बीच में बनते हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको बता ही दिए थे, जैसे NaCl, जैसे KCl बताए थे, जैसे CsCl, ये सारे एग्जाम्पल की मैंने बात कर ली थी। ओके, और भी कई एग्जाम्पल है, NF, ठीक है, काफी एग्जाम्पल है, आप चाहो जितने एग्जाम्पल ले सकते हो, लेकिन मेन मेन एग्जाम्पल आप ध्यान रखना, NaI, NaBr, ये सारे आयनिक फॉर्म में होते हैं। ओके जी, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं हम लोग। तो यहां पर मैंने फोर्थ प्रॉपर्टी पढ़ा दी आपको। फिफ्थ देखो, देखो ये ब्रिटल नेचर के होते हैं। अभी ब्रिटल नेचर क्या होती है? ब्रिटल नेचर ये भंगुर प्रवृत्ति के होते हैं। देखो इस प्रवृत्ति को आप ऐसे समझ लो, भंगुर प्रवृत्ति को ऐसे समझ लो, आपने बेसन का लड्डू देखा है, आप हल्का सा अगर उसको पुश करो तो अपनी भाषा में तो चिटक गया वो, है ना, वो पूरा टूट जाता है। तो उसी को कौन सी प्रवृत्ति बोलते हैं? ब्रिटल नेचर या भंगुर प्रवृत्ति बोलते हैं। ध्यान रखना। सिक्स ध्यान रखना। एक बात और ध्यान रखना, ये नॉन डायरेक्शनल होते हैं। ये क्या होता है ये अगले टॉपिक में समझाऊंगा, अभी ध्यान रखना। नॉन डायरेक्शनल नेचर के होते हैं। ये क्या होता है चलो यहीं बता देता हूं, ठीक है ना। तो ये नॉन डायरेक्शनल नेचर के होते हैं, ठीक है। देखो अदिशात्मक प्रवृत्ति, ये अदिशात्मक प्रवृत्ति के होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूं। मैंने लिया NaCl का एग्जांपल, मैंने इसको वाटर में ऐड कर दिया और जैसे ही मैं इसको वाटर में ऐड कर दूंगा तो देखो ये रहा Na प्लस। अब एक बात बताइए, कोई एक ही तो NaCl नहीं है, उस सॉल्यूशन के अंदर हजारों NaCl होगा। तो देखो वो Cl माइनस यहां से भी अटैच हो सकता है, यहां से भी अटैच हो सकता है, यहां से भी जुड़ सकता है, यहां से भी जुड़ सकता है, यहां से भी जुड़ सकता है, वो इससे किसी भी तरीके से कहीं पे भी जुड़ सकता है। तो एक बात बताओ, कोई दिशा फिक्स हुई क्या? नहीं। जैसे ट्रैफिक लाइट आपने देखी है, वो फिक्स होती है, ग्रीन हुआ तो आपको जाना है, रेड हुआ तो आपको वहीं खड़े होना है, तो आपको दिशा दिखाती है। लेकिन गांव के चौराहे पे खड़ा हो गया, क्या वहां पे कोई दिशा दिखाने वाला है क्या? नहीं। आपकी इच्छा हो जहां मुड़ जाओ। तो यहां पर भी तो वही है, Cl प्लस की इच्छा होगी तो इधर से जुड़ जाएगा, वो इधर से जुड़ जाएगा, वो इधर से, इधर से, इधर से, कहीं से भी जुड़ जाएगा। वो प्रवृत्ति क्या कहलाती है? अदिशात्मक प्रवृत्ति कहलाती है। क्लियर हो गया? एक लास्ट पॉइंट आप इसको याद रखोगे, ठीक है ना, ये समाकृतिका प्रदर्शित करते हैं, समाकृतिका, इसको आप याद कर लेना, आइसोमॉर्फिज्म बोलते हैं इसको। एक्चुअल में क्या होता है, कुछ कुछ ऐसे आयनिक कंपाउंड होते हैं जिनकी अंदर की स्ट्रक्चर सेम होती है, तो वो समाकृति का आइसोमॉर्फिज्म कहलाते हैं। तो आप इस वर्ड को याद रख लेना। तो जितने मैंने आपको प्रॉपर्टी पढ़ाई है वो सारी प्रॉपर्टी आपको याद हो गई। पहली प्रॉपर्टी क्या थी, ये सॉलिड स्टेट में होते हैं, ये सॉलिड फॉर्म में होते हैं, लेकिन अगर इनको वाटर में डालोगे तो उसमें ये घुल जाते हैं, सॉल्युबल हो जाते हैं, तो उसमें वो आयंस फॉर्म में आ जाते हैं, जिसकी कंडक्टिविटी या चालकता शो करते हैं। Boiling point, melting point high होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि इनमें स्ट्रॉन्ग फोर्स मिलता है जिसका नाम होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, जिसके कारण प्रबल आकर्षण होता है अणुओं को दूर करने के लिए, एटम को थोड़ा दूर करने के लिए हमें एनर्जी क्या लगानी पड़ती है ज्यादा, क्योंकि उनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मिलता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट, ये अदिशात्मक प्रवृत्ति के होते हैं, नॉन डायरेक्शन नेचर के होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि भैया इसमें पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव कहीं से भी आके जुड़ सकता है, कोई दिशा फिक्स नहीं होती है, अदिशात्मक होते हैं। ये आप याद रखना, समाकृति का मॉर्फिज्म। क्लियर है? चलिए देख लो।
क्या यहां तक क्लियर हो चुका है? यहां तक समझ में आ गया? ठीक है, इतना आपको याद रखनी बात है। अब नेक्स्ट जो हम टॉपिक की बात करेंगे वो बात करेंगे कोवेलेंट बॉन्ड की, सहसंयोजक बंध की। तो पहला बॉन्ड मैंने आपको पढ़ा दिया है, उसके बारे में हर एक बात मैंने आपको समझाती है और आप हर एक बात को ध्यान रखना। तो जितना आपको पढ़ा है उतना तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो देख लो, चाहो तो वापस से देख लो। यही पढ़ाया है मैंने पहला पॉइंट, मेटल नॉन मेटल के बीच में बनता है, एक इलेक्ट्रॉन देता है एक इलेक्ट्रॉन लेता है, इनके बीच में अट्रैक्शन होता है जिसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं, इनका ऑक्टेट पूरा होता है। स्टेट अवस्था सॉलिड फॉर्म में, melting point boiling point high होते हैं, ये सॉल्युबल होते हैं पोलर सॉल्वेंट में, ध्रुवीय विलायकों में, जिनके पास प्लस और माइनस होते हैं, जैसे वाटर, जैसे कौन सा वाटर, जैसे जल। एक्वा सॉल्यूशन में आयंस आ जाते हैं जिसे चालक की तरह व्यवहार करते हैं, क्योंकि चालक का मतलब होता है वैद्युत धारा का प्रवाह करना। ये स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है, प्रबल बल होता है, ये भी आप समझ गए होंगे। चलिए फिर मैंने कहा इनकी नेचर की बात कर ली थी मैंने, इसके बाद में ध्यान रखना ये ब्रिटल नेचर का मतलब होता है अगर आप इनको ऊपर थोड़ा सा भी दबाव लगाओ ना, थोड़ा सा भी प्रेशर लगाओ तो ये बहुत जल्दी टूट जाते हैं। क्लियर हो गया? जैसे वही बेसन का लड्डू याद रख लेना, ठीक है। नॉन डायरेक्शन नेचर क्यों होते हैं? क्योंकि प्लस से ये माइनस कहीं से भी आके अटैच हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना। ये होते हैं आइसोमॉर्फिज्म, समाकृतिका कहलाते हैं। क्लियर कर लोगे आराम से, आगे बढ़ जाएं। चलिए बढ़िया, तो मेरे साथ के साथ याद कर लोगे ना तो ज़्यादा आसान हो जाएगी चीज़ें, ठीक है ना। जितना हो सके आप मेरे साथ के साथ याद करते हुए चलो। अगला हम बंद पढ़ रहे हैं सह संयोजक बंध। देखो अगर मैं सह संयोजक बंध की बात करूं, कोवेलेंट बॉन्ड की बात करूं, समझना, मैं आपको एक काम करता हूं, दोनों का डिफरेंस पढ़ाते हुए चलता हूं ताकि आपके लिए आसान हो जाएगी चीजें। पहला कौन सा पढ़ा था आप लोगों ने? आयनिक बॉन्ड। दोनों को साथ में याद कर लेंगे और दिक्कत भी नहीं आएगी। और इधर मैं आपको पढ़ा रहा हूं कोवेलेंट बॉन्ड। डन, हिंदी में लिख लोगे आराम से, सह संयोजक बंध, और ये कौन सा होता है? आयनिक बंध। पहली बात क्या पढ़ा था याद करो, ये किसके किसके बीच में बन रहे थे? मेटल और नॉन मेटल के बीच में, मेटल प्लस नॉन मेटल, धातु और अधातु के बीच में बॉन्ड बन रहे थे।
देखो भाई सिंपल सोचो, मेटल का काम क्या था? इलेक्ट्रॉन देना। नॉन मेटल का काम क्या था? इलेक्ट्रॉन को लेना। तो ये अमीर आदमी थे, कैसा था ये? अमीर था। और ये कैसा था? गरीब था। डन है। यहां पर देखो क्या होता है, कोवेलेंट सह संयोजक बंध, ये क्या मतलब होता है? तो इसमें क्या होता है कि दोनों ही नॉन मेटल होती है, दोनों ही कैसी होती है जी? नॉन मेटल होती है। ये भी नॉन मेटल होगी और ये भी कैसी होगी? नॉन मेटल। दोनों के दोनों कैसी होगी? अधातु। ये भी गैस होगी, ये भी गैस होगी। कुल मिला के ये भी गैस नेचर की होगी और ये भी ऑलमोस्ट कौन सी नेचर की होगी? गैस नेचर की होगी, या द्रव भी हो सकती है, मेनली गैस नेचर की बात करते हैं, ठीक है ना। अब देखो भैया, ये भिखारी है, ये भी गरीब आदमी है और ये भी गरीब आदमी है। लो भैया ये तो कमाल हो गया, दोनों भिखारी बोल रहे हैं कि हम आपस में बॉन्ड बनाएंगे, अब क्या करें, कैसे बॉन्ड को बनाया जाए भैया। तो एक बात बताओ, याद है मैंने आपको कल एक ऑक्टेट रूल पढ़ाया था, अष्टक नियम पढ़ाया था, उसमें क्या हो रहा था कि अगर दो दिए हैं तो चार लेके आ रहे थे, छह दिए तो बारह लेके आ रहे थे, सात दिए तो फोर्टीन लेके आ रहे थे, याद है क्या? और मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि मैंने एक पानी बतासे का ठेला खोला, आपने और मैंने और आपने। उस ठेले को खोलने के लिए मुझे दस रुपए की जरूरत है, मेरे पास अभी पांच रुपए है, तो पांच पे कौन लगाएगा? आप। तो हम दोनों ने क्या किया, आपस में बिजनेस कर लिया, क्या यार पांच पे मैं मिलाता हूं, पांच पे आप मिलाओ, कितने हो जाएंगे? दस रुपए। अब ये दस रुपए का बिजनेस है। अगर अब तीसरा आके मुझसे कोई पूछेगा कि आपका बिजनेस कितने रुपए का है, तो मैं पांच पे थोड़ी बोलूंगा, मैं कितना बोलूंगा, मेरे पास दस रुपए का बिजनेस है। और आपसे भी कित-, आप भी कितना बोलोगे? दस रुपए का। यही तो कौन सा बॉन्ड होता है? Covalent bond. यहां पर क्या होता है, एक दिया एक लिया, यहां पर ऐसा नहीं होता है। यहां पर ये हो रहा है, एक प्लस बना रहा है और दूसरा क्या बना रहा है? माइनस, और इनके बीच में क्या हो जाता है? अट्रैक्शन। और इस अट्रैक्शन का नाम मैंने आपको दिया था इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो प्लस और माइनस बन रहा है, इसका मतलब ये कौन से बॉन्ड बना रहे हैं? आयोनिक बॉन्ड बना रहे हैं। बात समझ में आ गई। लेकिन यहां पर देखो क्या हो रहा है, एक ए है एक बी है, और इन दोनों के बीच में इस तरीके से बॉन्ड बन रहा है। तो देखो इसमें पूरा बॉन्ड दिखाई दे रहा है, ये बॉन्ड है और ये क्या है? ये अट्रैक्शन है। क्या है ये? अट्रैक्शन, आकर्षण है ये। तो ये एक तरीके का आकर्षण बल होता है।
क्या बात समझ में आ गई क्या? क्लियर हो गया? तो एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, तो एक बॉन्ड को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ी? दो की। जैसे हमने वो पानी बतासे का ठेला खोला था, मैं दस रुपये चाहिए थे, पांच में लगाए, पांच आपने लगाए, तो एक बॉन्ड को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? दो। इसी तरीके से अगर मैं आपसे बोलूं सिंपल तरीके से, मुझे अगर दो बॉन्ड बनाने हैं तो कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होंगे मुझे? फोर। और इसी तरीके से अगर आपसे मैं बोलूं अगर मुझे तीन बॉन्ड बनाने हैं तो बताओ मुझे कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? सिक्स। तो यहां दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, यहां फोर इलेक्ट्रॉन चाहिए और यहां पे सिक्स इलेक्ट्रॉन चाहिए। क्या बात समझ में आ गई? क्लियर हो गया? तो ये जो बॉन्ड आपने बनाया है, ये जो बॉन्ड यहां पे ये बना है, ये वाला, इसी बॉन्ड को हम कौन सा बॉन्ड बोलते हैं? सह संयोजक बंध, कोवेलेंट बॉन्ड। बताओ बात समझ में आ गई क्या? क्लियर हो गया? एक बात बताओ, दोनों में झगड़ा हो गया, ए और बी में क्या हो गया? झगड़ा। आप में और मेरे में झगड़ा हो गया, पानी बतासे का ठेला खोला था, दस रुपए का बिजनेस किया था, आगे चल के पचास रुपए हो गए, पर आपने सोचा नहीं यार अब तो सर से अलग होना है, हाँ हमें तो और फायदा देखना है। तो अब झगड़ा होगा तो क्या होगा? अभी भी बिजनेस तो रहेगा ही रहेगा, इतनी आसानी से बॉन्ड टूटेगा क्या? नहीं। लेकिन यहां पर झगड़े कोई बात ही नहीं है। मैंने आपको सौ रुपये दिए, आपकी इच्छा है उसका एंजॉय करो, आपने सौ रुपये ले लिया, आपकी इच्छा है उसको दो चाहे मत दो। लेकिन यहां पर इलेक्ट्रॉन पूरी तरीके से बी के नहीं है। अभी भी एक बात बताओ यार, ए का कितना है? एक, बी का कितना है? एक। अलग होंगे तो एक एक लेके जाएंगे या कोई एक दो लेके पूरा अलग चला जाएगा। लेकिन जब मैं कायदे से देखूं तो एक इसका है और एक इसका है, तो यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है वो पार्शियल ट्रांसफर हो रहे हैं, आंशिक स्थानांतरण हो रहा है। तो ध्यान रखना इसमें क्या हो रहा है, एक बार इलेक्ट्रॉन गया जो गया, इलेक्ट्रॉनों का पूर्ण स्थानांतरण होता है, इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण, स्थानांतरण होता है, कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन। और यहां पर क्या हो रहा है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन अभी देखा जाए तो पार्शियल रूप से पड़े हैं, झगड़ा होगा तो वापस अलग हो जाएंगे। तो ये कैसा है, आंशिक स्थानांतरण होता है, पार्शियल ट्रांसफर होता है।
क्लियर हो गया? एक बार आप इसको देखो, एक बार आप इसको नोट डाउन करो। और ये मतलब समझ में आ गया ना, पूर्ण का मतलब क्या है, एक बार दे दिया तो दे दिया, एक बार जो ले लिया तो ले लिया। यहां पर ऐसा नहीं हो रहा है, दे भी रहा है और ले भी रहा है, तो पार्शियल हुआ ना, जब झगड़ा होगा तो फिर अलग हो जाएंगे, ठीक है। चलिए देख लो, फटाफट नोट डाउन कर लो, आराम से देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं दोनों को बैलेंस करके पढ़ा रहा हूं ताकि आपको फिर से रिवीजन हो जाए, फिर से आप आयनिक बॉन्ड को देख लो, कोवेलेंट बॉन्ड को आप फिर से देख लो, कोई दिक्कत ही नहीं आए आप लोगों को। क्लियर? क्या मेरी बात समझ में आ गई? चलिए भाई आगे बात कर लें जी। चलो तो ध्यान रखोगे, बड़ी सिंपल सी लॉजिकल बात थी जो मैंने आपको समझा दी है, अब आप ध्यान रख लेना उस चीज को, ठीक है। चलिए तो metal, non metal, only for non metal, non metal, एक देता है एक लेता है, इसमें दोनों क्या करते हैं, साझा करते हैं। याद है एक वर्ड दिया था, ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इलेक्ट्रॉनों का साझा, इलेक्ट्रॉन का साझा, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो जहां इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग होती है वो क्या कहलाते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड। याद रहेगा, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का साझा। तो जहां इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है उन बॉन्ड को हम क्या नाम देते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड। और यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर अट्रैक्शन लग रहा है, एक प्लस बन रहा है एक माइनस बन रहा है, तो इसको, इसको दिखाएंगे इस बॉन्ड से, इस तरीके से, और इसको दिखाएंगे हम लोग प्लस और माइनस से, एक प्लस हिस्सा होगा और दूसरा माइनस वाला पार्ट होगा। बताओ सारी बातें समझ में आ गई? आगे बढ़ जाऊं? चलिए ठीक है, आगे बढ़ता हूं। फिर से मैंने इस तरीके से लाइन ले ली, यहां मैंने लिख दिया आयनिक बॉन्ड। एक एक पॉइंट देखो सेम टू सेम लेके चलेंगे ताकि कोई दिक्कत नहीं आए, साथ के साथ आपको चीजें याद होती चली जाए, ठीक है। और ये होगा कोवेलेंट बॉन्ड, सॉरी ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड, सह संयोजक बंध, ठीक है। और ये कौन सा है, आयनिक बंध। समझ गए होंगे, लिखने की अब जरूरत नहीं होनी चाहिए, फिर भी चलो लिख देता हूं मैं। चलिए तो वो सारे पॉइंट आपको क्लियर हो चुके होंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अब थोड़ा नेक्स्ट पॉइंट थोड़ा अच्छे से समझना क्या बोला जा रहा है। देखो तो यहां पर कौन सा पॉइंट था, थ्री हो गया था, फोर करते हैं हम लोग। यहां पर मैंने आपको समझाया था कि एक प्लस होता है और एक माइनस होता है, पढ़ाया था ये वाली बात। इनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग फोर्स काम करता है, एक प्रबल बल कार्य करता है, ठीक है। और इस प्रबल बल का मैंने नाम भी दिया था, क्या नाम था बताओ? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल, ये नाम दिया था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नाम दिया था। देखो इसमें क्या होता है, है ना, और ये फोर्स कैसा है? स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है। यहां पर भी ऐसा ही कुछ होता है, दो कोवेलेंट के बीच में एक ए और बी है, एक और ए और बी और होगा, ये रहा ए और बी, ठीक है। तो देखो ये कौन सा बॉन्ड है, ये वाला, ये कोवेलेंट बॉन्ड है। कौन सा बॉन्ड है ये? कोवेलेंट बॉन्ड। दो कोवेलेंट के बीच में आप याद रखोगे, दो कोवेलेंट के बीच में जो अट्रैक्शन मिलता है वो वीक होता है, दुर्बल अट्रैक्शन मिलता है। याद रखोगे कैसा आकर्षण होता है? दुर्बल। ये जो अट्रैक्शन है वो कैसा है? आकर्षण कैसा है? अट्रैक्शन कैसा है? बहुत ही दुर्बल है। जो आकर्षण है वो कैसा है जी? दुर्बल है। और इस दुर्बल आकर्षण को नाम दिया गया, मैंने आपको कल भी समझाया था कि दुर्बल आकर्षण बल एक ही होता है, वो कौन सा है? एक तो हाइड्रोजन बंध था और दूसरा कौन सा होता है? Van der Waal, van der Waal force, van der Waal बल। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दो कोवेलेंट के बीच में जो अट्रैक्शन होता है वो कैसा होता है? वीक होता है। याद रखोगे इस बात को। और इसमें अट्रैक्शन कैसा होता है आयनिक में? वो स्ट्रांग होता है। क्लियर हो गया? चलिए भैया, तो ये फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप भूलोगे नहीं। फिफ्थ देखो, आप फिफ्थ की बात कर लेते हैं हम लोग। अब अगर मैं यहां पे नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट की बात करूं, देखो भैया फिफ्थ ये क्यों होता है? तो complete of octet, complete of octet, अष्टक को पूर्ण करने के लिए सब होता है। तो फिर ये क्यों होता है? ये भी अष्टक को पूर्ण करने के लिए। तो फिफ्थ पॉइंट दोनों में कॉमन पॉइंट है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। तो फिफ्थ पॉइंट दोनों में कॉमन है। ओके, सिक्स की बात करते हैं। बताओ ये बात समझ में आ गई। अब लेते हैं इसकी प्रॉपर्टीज, और प्रॉपर्टीज जब मैं लूंगा तो आप ध्यान से चीजों को आप समझेंगे, गुण की बात करेंगे।
हो गया, क्लियर है? तो देखो यहां पे मैंने आपको समझा दिया है कि इसके अंदर हम क्या करते हैं, मेटल नॉन मेटल लेते हैं। एक अमीर होता है, एक भिखारी आदमी होता है। तो बताओ एक देगा और एक लेगा, इसमें क्या होता है बताओ? दोनों भिखारी हैं तो दोनों क्या कर देंगे भैया, दोनों बिजनेस करेंगे, दोनों क्या कर देंगे, साझा कर लेंगे, शेयरिंग कर लेंगे। तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन या साझा किए गए इलेक्ट्रॉन के बॉन्ड को हम क्या बोलते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं। क्लियर हो गया? तो इलेक्ट्रॉन का साझा हो सकता है दो का, एक इसका, एक इसका, चार का हुआ तो दो इसका, दो इसका, छह का हुआ तीन इसका, तीन इसका। बात समझ में आ गई? और ये सब मैंने आपको ऑक्टेट रूल में पढ़ाया था, याद है? कल बहुत सारे एग्जाम्पल लिखवाया था। चार दे रहा है, चार ले रहा है, पांच दे रहा है, पांच ले रहा है। समझ में आ गई बात? ठीक है ना? चलिए यहां पे अब किसकी बात करेंगे हम लोग, प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में लेता हूं, एक बार इतना तो आप नोट डाउन कर लो, देख लो, इस स्लाइड में इतना ही करूंगा। चलो एक और कर लो। फर्स्ट देखो इसमें क्या पढ़ा था आपने, स्टेट, अवस्था, देख ही लो इसको। चलो इसमें कौन सी स्टेट में मिल रहे थे आयनिक कंपाउंड, सॉलिड फॉर्म में, ठोस अवस्था में मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होता है, क्योंकि क्या पाया जाता है, प्रबल आकर्षण। और यहां इस प्रबल आकर्षण का नाम क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। क्या नाम दिया था जी, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नाम दिया था। अगर मैं यहां बात करूं, इसकी प्रॉपर्टी की बात करूं सिक्स नंबर, और अगर मैं इसके गुण की बात करूं मैं, तो देखो भैया इसमें ये ध्यान रखना है, इसकी स्टेट या अवस्था पूछेगा। अब आप मुझे इतना समझा दो, इसके अंदर जो फोर्स है वो कैसे होते हैं, वीक। दो कोवेलेंट कंपाउंड है, दो सहसंयोजक यौगिक है, उनके बीच में वीक फोर्स है, तो जो मॉलिक्यूल होंगे वो कहाँ होंगे, थोड़े से दूर दूर होंगे। तो सॉलिड तो होगा नहीं, या तो लिक्विड स्टेट में होंगे या फिर गैस स्टेट में होंगे। तो या तो ये लिक्विड में मिलते हैं या ये गैस में मिलते हैं। तो या तो ये द्रव अवस्था में पाए जाते हैं या फिर ये गैस अवस्था में। क्यों? ड्यू टू वीक अट्रैक्शन, दुर्बल आकर्षण के कारण ऐसा होता है। और दुर्बल आकर्षण का नाम मैंने अभी भी आपको समझा दिया था। और दुर्बल आकर्षण का नाम क्या था बताइए? दुर्बल आकर्षण का नाम क्या था? वॉन्डर वॉल फोर्स, ये रहा। तो दुर्बल आकर्षण का नाम ये था, दुर्बल वॉन्डर वॉल फोर्स। बताइए बात क्लियर हो चुकी है, समझ में आ गई ये बात? नोट डाउन करो, फिर आगे डिस्कस करते हैं। देखो जल्दी से, समझ पा रहे हो आराम से?
ठीक है, कर लोगे? चलिए, तो इतनी सी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। देखो यार, आप में से जो भी फर्स्ट टाइम केमिस्ट्री पढ़ रहा है, अगर आपको केमिस्ट्री पढ़नी है, अगर आपको अपने एग्जाम में कुछ क्वेश्चन जो आते हैं उनको सही करना है ना, तो बस आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो ना तो दिक्कत वाली बात है। अगर आप ईट लेके डर के बैठ गए, छोड़ यार क्या ही करना रहा है ना, हमसे तो नहीं हो रहा है। लेकिन जितना हो सके, जितने टॉपिक आप कवर कर सको, और हर टॉपिक को मैं उसमें ट्रिक, उसमें आसानी तरीके से समझा दूंगा। जहां समझने की बात होगी वहां समझा दूंगा, जहां लगेगा वो चीज़ें हार्ड, उसको बिल्कुल ट्रिक से हम सॉल्व कर लेंगे। लेकिन एटलीस्ट इतना तो आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लें, क्योंकि ये वो चैप्टर जो सबसे लेंदी चैप्टर में आता है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन मेरे को मिलता है और वो इतने सारे टॉपिक है, आठ दस टॉपिक में से एक में से आ सकता है, तो हम हर एक को इतना कवर कर लेंगे कि चाहे कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, मेरा क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए इसकी कुछ और प्रॉपर्टी की बात करते हैं। देखो दूसरी प्रॉपर्टी देख लो, इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या थे? हाई थे। क्या थे? हाई। इनके जो गलनांक और क्वथनांक क्या थे? ज्यादा थे, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां बात करूं तो इनके मेल्टिंग पॉइंट अब क्यों ज्यादा थे? क्योंकि स्ट्रॉन्ग फोर्स था। इसमें क्या है? वीक फोर्स तो कम हो जाएंगे। तो इनके कंपेयर में, इनके तुलना में इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं जी? कम होते हैं। याद रखोगे, नीचे का मतलब, एरो का मतलब होता है लेस होते हैं, कम होते हैं। इसका मतलब क्या होते हैं? ये ज्यादा। क्या होते हैं? कम होते हैं। कर लोगे आराम से। थर्ड देखो, अगर मैं अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं तो ध्यान रखना, अगर ये सॉलिड अवस्था में है तो ये कुचालक है,
सर मैं जा रहा हूँ, अगर लेट हो जाऊँ तो आप यहाँ एंड स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देना, ठीक है?
ठीक है, इंसुलेटर, ठीक है। लेकिन एक्वस सॉल्यूशन में, जलीय विलयन में, लेकिन जलीय विलयन में कैसे होते हैं ये? चालक होते हैं, कंडक्टर होते हैं ये। याद रखोगे इस बात को, ठीक है। लेकिन अगर मैं इनकी बात करूं, ये चाहे कैसे भी फॉर्म में हो, कैसे भी फॉर्म में हो, आप सीधा सीधा इनको याद रख लेना, ये इंसुलेटर ही होते हैं। इंसुलेटर ये हमेशा कुचालक होते हैं, क्योंकि ना तो इनके पास आयन होते हैं ना ही फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। क्लियर है? याद रखोगे। केवल एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अपवाद ग्रेफाइट। कौन होते हैं? ग्रेफाइट। केवल ग्रेफाइट इसमें ऐसा होता है जो चालक प्रवृत्ति का होता है। क्यों होता है हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। कंडक्टर नेचर का होता है, ठीक है, ध्यान रखना। सारे कैसे होते हैं? इंसुलेटर। इसमें क्या ध्यान रखना है, एक्वस सॉल्यूशन में तो चालक है, लेकिन सॉलिड फॉर्म में कैसे होते हैं? कुचालक। इसमें तो हमेशा ही कैसे होते हैं? कुचालक, इंसुलेटर, वैद्युत धारा का प्रवाह नहीं करते। कुचालक का मतलब होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो नहीं करते, जो वैद्युत धारा का प्रवाह नहीं करते। बात समझ में आ गई क्या? थर्ड पॉइंट आई होप आपको समझ में आ गया होगा। थर्ड के बाद फोर्थ पॉइंट लेते हैं, दोनों में कॉमन चल रहा है बिल्कुल, तो ध्यान रखना थोड़ा सा चीजों को, ओके। चलिए भाई, अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं तो ध्यान रखना मैं लिखा था ये अदिशात्मक होते हैं, ये नॉन डायरेक्शनल होते हैं। और ये ध्यान रखना फोर्थ इसमें ये डायरेक्शनल नेचर के होते हैं, दिशात्मक होते हैं, बिल्कुल एक ही जगह से जुड़ेंगे ये लोग, ये याद रखने वाली बात है। फिफ्थ वाली बात मैंने आपको याद करने के लिए बोली थी, याद करो, ये आइसोमॉर्फिज्म शो करते हैं, समाकृतिका बोला था। और ये ध्यान रखना, ये फिफ्थ समावयवता, मैं आपको एक केमिस्ट्री पढ़ाऊंगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, उसमें ये आएगा, वहां अच्छे समझेंगे डेफिनेशन वगैरह। समावयवता दिखाते हैं, आइसोमेरिज्म शो करते हैं, ये आप याद रखोगे अभी। आइसोमेरिज्म क्या होता है क्या नहीं होता है, ऑर्गेनिक में चल के देख लेंगे, ठीक है ना। कुछ बातें जो आपको याद ही रखनी है, ओके। चलिए, तो यहां तक आप चीजों को याद कर लोगे, देख लोगे आराम से। तो जितना मैंने आपको पढ़ाया आप ध्यान रखना। एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल पहले बता दिया था, NaCl, KCl, CaCl2, ठीक है, SrCl2, BaCl2, CsCl, ये सारे एग्जाम्पल इसके अंदर आते हैं, ठीक है ना। इसमें देखो H2, O2, N2, जो भी मैंने आपको एग्जाम्पल पहले पढ़ाए थे, याद है मैंने आपको जितने भी अष्टक नियम में एग्जाम्पल पढ़ाए, अष्टक नियम वाले सारे एग्जाम्पल, ऑक्टेट रूल वाले, सभी उदाहरण सी एच फोर जैसे, C H three, C H three जैसे, कोई सा भी, पी सी एल फाइव, अरे पढ़ाए थे क्या, ठीक है, H two O, N S three, E T C, जितने भी एग्जाम्पल थे सारे के सारे एग्जाम्पल जो अष्टक नियम पढ़ाए थे वो यहां डाल देने हैं आपको। क्लियर है? एक बार आप आराम से देख लो, समझ लो, फिर हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। कर लोगे आराम से? तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट क्या होंगे? ज्यादा होंगे, गलनांक क्वथनांक ज्यादा होंगे, क्यों? क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मिलता है। मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होंगे क्योंकि इसमें वीक फोर्स मिलता है, इसलिए ऐसा होता है। सॉलिड फॉर्म में कुचालक होते हैं, लेकिन जल विलयन में ये चालक करते हैं क्योंकि इसमें आयंस होते हैं। इनमें ना तो कोई आयन होते हैं ना कोई फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये सब कुचालक होते हैं, लेकिन केवल ग्रेफाइट को छोड़कर अपवाद के रूप में, ठीक है, याद रखना। दो, वो नॉन डायरेक्शन होता है, ये डायरेक्शन होता है, वो अदिशात्मक ये दिशात्मक होता है, वो समाकृतिका दिखाता है, ये समावयवता दिखाता है, वो अष्टक नियम का पालन करता है, ये भी अष्टक नियम का पालन करता है। उसके कुछ एग्जाम्पल और इसके कुछ एग्जाम्पल बताओ, बात समझ में आ गई? क्लियर है? तो ये सारी बातें आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। आगे बढ़ जाएं, चलिए याद रखोगे मैंने आपको एक एक पॉइंट बड़े तरीके से समझाया है, बड़े तरीके से बताया है। मैं फिर से दोहरा देता हूं, आप गलती मत करना, आप चीज़ों को थोड़ा याद रखना, देख लो लास्ट, फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे आगे बढ़ जाएंगे। तो मेटल नॉन मेटल, धातु और धातु, नॉन मेटल नॉन मेटल, अधातु अधातु के बीच में, ये जनरली गैस फॉर्म में होते हैं, वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं। इनमें इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण होता है, इसमें पूर्ण स्थानांतरण नहीं होता है। इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, इसमें वॉन्डरवॉल फोर्स होता है। डन। फिर आयनिक बॉन्ड ध्यान रखना, कंप्लीट ट्रांसफर होता है, ऑक्टेट कंप्लीट होता है। इसमें ध्यान रखना, इसकी प्रॉपर्टी समझा दी है, सॉलिड होते हैं, ये जनरली लिक्विड या द्रव होते हैं क्योंकि इसमें वीक फोर्सेस होते हैं, दुर्बल आकर्षण होता है, इसलिए इनके अणु या मॉलिक्यूल या आयन क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं। गलनांक क्वथनांक क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं, इनके क्या होते हैं, कम होते हैं। कुचालक कब होंगे, जब वो सॉलिड फॉर्म में होंगे, लेकिन अगर उनको पानी में डाल देंगे, उसका विलयन बना देंगे, सॉल्यूशन बना देंगे, तब वो चालकता की तरह बिहेव करेंगे। इंसुलेटर होते हैं, कुचालक की बातें व्यवहार करते हैं। नॉन डायरेक्शन नेचर के होते हैं, ये डायरेक्शन होते हैं, वो अदिशात्मक, ये दिशात्मक होते हैं, वो समाकृतिका दिखाते हैं, ये समावयवता दिखाते हैं। क्लियर हो गया? चलिए भैया, अब एक छोटे से टॉपिक इसके अंदर मैं बात कर रहा हूं, उस टॉपिक को आप ध्यान से समझो। आगे बढ़ जाएं। चलिए अब हम यहाँ पे बात करेंगे कार्बन के अपरूप की।
कार्बन के अपरूप की, allotropes of carbon, allotropes of carbon. चलिए, तो कार्बन के अपरूप या एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन की बात करते हैं। तो मेनली यहाँ पे मैं दो एलोट्रॉप्स आपको पढ़ा रहा हूं, आप दोनों एलोट्रॉप्स ध्यान समझ लो। एक तरफ मैं आपको सिखा रहा हूं डायमंड के बारे में और एक तरफ सिखा रहा हूं ग्रेफाइट के बारे में। अपरूप का मतलब क्या है, क्योंकि उसमें पूरे कार्बन से ही वो लोग बने होते हैं, एक फुलरिन भी होता है, ठीक है ना। तो देखो, तो पहला हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे डायमंड के बारे में, हीरा, और दूसरा हो जाएगा डायमंड के बारे में, और दूसरा हम पढ़ेंगे इसके अंदर हम लोग ग्रेफाइट के बारे में। ये आप टेंथ क्लास में भी पढ़ते हो, ये पूरा का पूरा टॉपिक, ये जो मैं अभी टॉपिक लिख रहा हूं ग्रेफाइट, इसमें कुछ बातें आएगी जो आपको लर्न करनी है, नेक्स्ट टॉपिक में वो सिखा दूंगा। चलिए देखो, समझो ध्यान से। पहली बात, पहली बात यही आती है कि जो डायमंड होता है और जो ग्रेफाइट होता है, ये दुनिया की सबसे महंगी वस्तुओं में आता है, ये सबसे सस्ती आता है, ये एक रुपये में आ जाता है, इसके लिए हजारों लाख रुपए खर्च करने पड़ते हैं। यार अब ऐसा क्या हो गया, ये भी कार्बन से बना है, ये भी कार्बन से बना है, अब ऐसा क्या हो गया, दोनों ही जाके कोयले के खानों में मिलते हैं, जो बहुत समय से दबी हुई होती है, वहां जाके हीरा मिलता है, वहां जाके ग्रेफाइट मिलता है। लेकिन ऐसा क्या है कि इतना महंगा और ये इतना सस्ता है? सब कुछ स्ट्रक्चर की दिक्कत है। हमारी स्ट्रक्चर अच्छी है इसलिए हम इस दुनिया में वैल्यूबल है, बाकी जीव जंतु की स्ट्रक्चर सही नहीं है इसलिए उनकी वैल्यूबल हमारी तुलना में कम इस नेचर के अंदर। तो यहाँ पर भी ऐसा ही होता है, इसकी स्ट्रक्चर बड़ी अच्छी होती है, इसकी स्ट्रक्चर होती है थ्री डी स्ट्रक्चर होती है, three D structure of tetrahedral. ये टेट्राहेड्रल मैनर में होते हैं। अब ये क्या बीमारी है, तो एक स्ट्रक्चर होती है, ये चतुष्फलकीय संरचना रूप में होते हैं, ये ध्यान रखना, चतुष्फलकीय थ्री डी संरचना में होते हैं। त्रिविम, डी का मतलब डायमेंशन, त्रिविम में संरचना में होते हैं। तो उससे क्या हो गया, उससे क्या हो गया, उससे ये हो गया, एक कार्बन अपने आसपास चार कार्बन से अटैच होता है, फिर ये कार्बन अपने आसपास चार कार्बन को अटैच करेगा, ये कार्बन फिर अपने आसपास चार कार्बन को अटैच करेगा, ये कार्बन फिर अपने आसपास चार कार्बन को अटैच करेगा, ये भी कार्बन अपने आसपास चार कार्बन को अटैच करेगा। इससे क्या हो जाएगा, तो इससे एक जाल बन जाता है, पूरा एक जाल, मकड़ी का जाल देखा क्या, बिल्कुल वैसे संरचना बन जाती है। इसलिए ये कैसे हो जाते हैं, कठोर हो जाते हैं।
तो इनकी संरचना के कारण ये कैसे हो जाते हैं? हार्ड हो जाते हैं। पहली बात तो आप ये ध्यान रखोगे। यहां पर एक छोटा सा सवाल पूछा जाता है, इस कार्बन का संकरण। अभी सर संकरण क्या बीमारी है, नेक्स्ट टॉपिक में पूरा संकरण ही पढ़ाएंगे आपको। संकरण इंग्लिश में बोलते हैं इसको हाइब्रिडाइजेशन। इसका संकरण या हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3, ध्यान रखना। क्लियर हो गया। अब ये इतना सॉफ्ट क्यों होता है, उसका रीजन है, देखो क्यों है, सम, सम, समझते हैं इसको। दो नंबर, क्योंकि ये परतीय संरचना में होता है, परतीय षटकोणीय संरचना होती है, ठीक है। तो ये परत के रूप में होते हैं, लेयर हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होती है। तो उससे क्या हो गया भैया, इन्होंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया, अब खुद दिमाग लगाओ। लेयर बन गई, एक लेयर दो लेयर, ऐसे लेयर में होते हैं। तो दूसरी लेयर पहले लेयर पर से स्लिप होती रहती है, इसलिए सॉफ्ट हो जाते हैं। क्लियर हो गया। तो ध्यान रखना ये इस तरीके से होते हैं, ये ऐसे लेयर फॉर्म में होते हैं। कौन सी फॉर्म में होते हैं जी? लेयर फॉर्म में। इसमें एक कार्बन अपने आसपास तीन कार्बन को ही अटैच कर रहा होता है, ज्यादा को नहीं कर पाता है। अगर मैं इस कार्बन की बात करूं तो एक कार्बन अपने आसपास कितने कार्बन को अटैच करता है? तीन को, इसलिए इसका हाइब्रिडेशन होता है sp2। तो याद रखोगे इसका sp3 होता है, इसका कितना होता है? sp2। और इसमें एक इलेक्ट्रॉन यहाँ ये फ्री रहता है। तो ये जो एक इलेक्ट्रॉन मैंने लिखा है, कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? फोर होती है। तो तीन तो बॉन्ड बन गए, एक इलेक्ट्रॉन फ्री रह गया। यहां पर ऐसा क्यों नहीं हुआ? कार्बन, कार्बन देखो चारों वैलेंसी फुली फिल्ड है, वन टू थ्री फोर। यहां पर कार्बन की वैलेंसी कितनी है? तीन, और एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाता है, तो इसको बोलते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। समझना, ये बहुत काम की बात है। तो इसमें एक मुक्त इलेक्ट्रॉन होता है, और इन दोनों लेयर के बीच में वीक अट्रैक्शन होता है। कैसा होता है? वीक अट्रैक्शन। बस यही आपको समझाना था, इसलिए ये सॉफ्ट होते हैं। ये एग्जाम में बड़े प्यारा सवाल है, ऑलमोस्ट हर एग्जाम इसको पूछ लिया गया। दुर्बल आकर्षण होता है, क्लियर हो गया। और दुर्बल आकर्षण कौन सा होता है? वॉन्डर वॉल बल।
वॉन्डरवॉल बल, इसलिए कैसी नेचर के होते हैं? सॉफ्ट, कोमल होते हैं, चिकने होते हैं, ध्यान रखना। ये हार्ड क्यों होते हैं? इनके स्ट्रक्चर के कारण, sp3 संकरण के कारण। ये सॉफ्ट क्यों होते हैं? इनके दो लेयर के बीच में क्या होती है? फिसलन होती है। क्यों फिसलन होती है? क्योंकि इसमें वीक वॉन्डरवॉल फोर्सेस होते हैं। क्लियर हो गया। इसमें एक फ्री इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, इनका हाइब्रिडेशन क्या होता है? sp2 होता है। संरचना होती है परतीय षटकोणीय संरचना, लेयर हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होती है। बात समझ में आ गई? ठीक है, इससे कुछ और पॉइंट की बात करते हैं, एक बार आप इसको देख लो। डन कर लोगे आराम से, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट पॉइंट दोनों के अंदर, ठीक है। आगे बात कर लें जी। अब देखो नेक्स्ट, तो यहाँ क्या था? हीरा, और यहाँ डायमंड था, और यहाँ क्या था? ग्रेफाइट। ठीक है जी। चलिए, तो अगर मैं यहाँ बात करूँ हीरा या डायमंड या ग्रेफाइट की अगर मैं बात कर लूँ, तो यहाँ पहली बात तो ध्यान रखना क्या संकरण था यहाँ पे sp3, यहाँ पे क्या संकरण था sp2। दूसरी बात क्या स्ट्रक्चर थी इसकी? टेट्राहेड्रल, चतुष्फलकीय। इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है? हेक्सागोनल, षटकोणीय संरचना होती है। ओके, चलिए थर्ड बात कर लें। मैंने आपको समझाया था ये कैसे होते हैं, कठोर, हार्ड होते हैं अपने स्ट्रक्चर के कारण। ये कैसे होते हैं? सॉफ्ट होते हैं, कोमल होते हैं, चिकने होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनकी दो लेयर के बीच में वीक अट्रैक्शन होता है, वीक दुर्बल बल होते हैं। कौन सा? वॉन्डरवॉल बल। याद रखोगे इस बात को। फोर्थ देखो, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये कुचालक होते हैं, वैद्युत धारा का प्रवाह नहीं करते हैं, इंसुलेटर होते हैं।
लेकिन ये क्या होते हैं? कंडक्टर नेचर के होते हैं। क्यों होते हैं वो समझ लो, वो इंपॉर्टेंट है। ये चालक प्रवृत्ति के होते हैं। देखो भाई ये क्यों चालक प्रवृत्ति दिखाते हैं, तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि देखो इनके पास में होता है फ्री इलेक्ट्रॉन। देखो जिसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होगा, जिसके पास आयंस होंगे, वो चालकता दिखाएगा, वो कंडक्टर नेचर दिखाएगा। तो पूछेगा क्यों होता है? प्रेजेंस ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण। क्या दिखाते हैं ये? चालकता। याद रखना, चालक की भांति व्यवहार क्यों करते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन होने के कारण। बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। फिर देखो इनका यूज, देखो इनका यूज आप कहां करते हो? आभूषण बनाने में, आभूषण बनाने में करते हो। कांच, ग्लास को काटने में, कांच की कटिंग में इसका यूज करते हो आप। ये सॉफ्ट होते तो इनका स्नेहक के रूप में प्रयोग किया जाता है, प्लेन वगैरह में भी स्नेहक के रूप में प्रयोग, लुब्रिकेंट के रूप में इनका यूज किया जाता है, ध्यान रखना। डन हो गया। तो ये आपका हीरा, ये आपका ग्रेफाइट, कर लो आराम से। फिर नेक्स्ट कुछ पॉइंट बता रहा हूं, उन पॉइंट को आप ध्यान रख लेना, ठीक है। कर लेंगे आराम से, जो बातें बताई वो ध्यान रखोगे। चलिए चलिए कर लोगे। कुछ बातें बता रहा हूं, ध्यान रखना। कार्बन के जो अपरूप होते हैं, कार्बन के अपरूप, अपरूप जो कार्बन के एलोट्रॉप्स होते हैं, एलोट्रॉप्स जो होते हैं वो ये ये होते हैं। कौन कौन से? डायमंड, काफी सारे होते हैं, मेन मेन आपको बताता हूं। डायमंड होता है, ग्रेफाइट होता है, फुलरीन होता है, ब्लैक लैंप, लैंप ब्लैक होता है, काजल समझते हो क्या? लैंप हिंदी में भी लैंप ब्लैक ही बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए, हीरा होता है। मेनली ये तीन पढ़ते हैं, मेनली ये तीन ही नाम आते हैं, ध्यान रखना। आप लैंप ब्लैक को चाहो तो छोड़ दो, तो लैंप ब्लैक को मैं हटा देता हूं यहां से, ठीक है। ग्रेफाइट होता है और क्या होता है? फुलरीन। पहला सवाल इसमें ध्यान रखना, बोलेगा कठोरतम कौन सा होता है, कठोर कौन सा होता है इसमें से, हार्ड कौन सा होता है? तो हार्ड होता है डायमंड, हीरा सबसे ज्यादा हार्ड होता है। ओके, तो हार्ड सबसे ज्यादा क्या होता है? हीरा। बोलेगा सॉफ्टेस्ट कौन होता है? सॉफ्टेस्ट सबसे ज्यादा कोमल या मुलायम, तो यहां लैंप ब्लैक को करना, ठीक है ना। हिंदी में भी यही नाम है, लैंप ब्लैक, ब्लैक, ठीक है, ध्यान रखना। सॉफ्टेस्ट हो गया, कर लोगे। सबसे ज्यादा प्योरेस्ट, प्योरेस्ट शुद्धतम रूप कौन सा होता है? तो सबसे ज्यादा जो शुद्धतम रूप होता है वो होता है ग्रेफाइट, सॉरी फुलरीन। हो गया। डी ध्यान रखना। स्टेबल कौन सा होता है, स्थायी कौन सा होता है? तो ये आखिरी पॉइंट है, इस पॉइंट में देख लो, जो स्टेबल होता है, स्थायी होता है, वो होता है ग्रेफाइट। किससे स्टेबल ये होता है? डायमंड से, ग्रेफाइट और हीरा। क्या बात समझ में आ गई क्या? ठीक है, तो मैंने आपको एक एक पॉइंट डिस्कस करके बता दिया किसमें क्या होता है, किसमें क्या नहीं होता है। इतना तो आपको कम से कम हीरा और ग्रेफाइट के बारे में याद रखना। देखो सभी टॉपिक में से ये टॉपिक ऐसा जो थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, तो इसके क्योंकि टॉपिक बहुत ज़्यादा है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। जैसे इस बार बॉन्ड ऑर्डर से आ गया था, बंद क्रम से आ गया था, ओ टू माइनस का आया था इस बार, तो वो बॉन्ड ऑर्डर सबसे लास्ट में पढ़ते हैं। तो लेकिन इसके हर एक टॉपिक को हम टच करते हुए चलेंगे, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, ऊपर ऊपर से जरूर पढ़ते चलेंगे ताकि कोई टॉपिक आपका मिस नहीं हो जाए। ठीक है, चलिए एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए।
डन। तो ये हो गया कार्बन के अपरूप, मैंने आपको पढ़ा दिए। डायमंड, ग्रेफाइट और फुलरिन के बारे में थोड़ा थोड़ा बता दिया, तीनों के बारे में थोड़ा सा ध्यान रख लेना। ओके, चलिए एनसीईआरटी में अगर आप देखोगे तो केवल डिफरेंस डायमंड और ग्रेफाइट का ही है। कोवेलेंट बॉन्ड में आपको मिल जाएगा सिग्मा पाई बॉन्ड से पहले, ठीक है। चलिए जी, तो इस क्लास को यहीं तक रखते हैं। जब नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे तो इसके आगे बात करेंगे, संकरण निकालेंगे, हाइब्रिडेशन निकालना सीखेंगे, सिग्मा पाई बॉन्ड कैसे निकालते हैं, कोई थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, सीधा निकालना सीखेंगे। ओके जी, चलिए ऑल द बेस्ट.